प्रतिभा और कविता की शक्तिभूमि बिहार। साहित्य, संगीत और संवाद के आत्मीय तथा अंतरंग वातावरण में बिहार दिवस की पूर्व संध्या पर विश्व कविता दिवस के परिप्रेक्ष्य में बिहार गुरु के तत्वावधान में आमगोला स्थित शुभानंदी-परिसर में समारोह का आयोजन किया गया। विषय प्रवर्तन करते हुए समारोह के अध्यक्ष साहित्यकार डॉ संजय पंकज ने कहा कि बड़ा ही गौरवशाली अतीत रहा है बिहार का और यहीं से ऋषिकवि वाल्मीकि के कंठ से फूटी थी कविता की पहली धारा। शून्य का ज्ञान देने वाला बिहार साधकों, मनीषियों और ज्ञानियों का आदिकाल से केंद्र रहा है। वैदिक काल से आगे बढ़ता हुआ इसका चिंतन और साहित्य आज तक निरंतर उत्कर्ष की ओर है। ऋषि याज्ञवल्क्य ने पहली बार प्रयागराज में रामकथा कही थी। जगतजननी सीता की प्राकट्य स्थली और विश्व को गणतंत्र का संदेश देने वाला बिहार अपनी प्रतिभाओं तथा वैभव के बल पर संसार में सदा श्रेष्ठ,अग्रणी और पूज्य रहा है। कविता मनुष्यता की भाषा है और बिहार मनुष्यता का संरक्षक रहा है। नालंदा और विक्रमशिला इसके ज्ञान के केंद्र रहे हैं। अनेक पवित्र नदियों से अभिसिंचित बिहार की धरती महापुरुषों को जन्म देती रही है। स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद इसी बिहार के सपूत थे। शौर्य, पराक्रम, शिक्षा, चिकित्सा, साहित्य, संस्कृति, अध्यात्म, ज्ञान विज्ञान तथा विभिन्न ज्ञान धाराओं में बिहार शिखर पर रहा है। मुख्य अतिथि डॉक्टर एच एन भारद्वाज ने कहा कि प्राचीन काल से आज तक बिहार का ऐश्वर्य संसार को आलोकित कर रहा है। प्रकृति के बीच रहते हुए हमारे पूर्वज अपनी आंतरिक शक्तियों को विकसित करते हुए तमाम भौतिक संसाधनों को पैदा करते रहते थे। हर तरह से संपन्न रहा है बिहार, मगर आज इसकी बदहाली बहुत ही दुखद है। डॉक्टर विकास नारायण उपाध्याय ने बिहार के राजनैतिक प्रभुत्व का विस्तार से जिक्र किया और कहा कि निरंतर विकास के नारों के बीच बहुत कुछ बिहार का नष्ट हो रहा है, जिसके लिए बुद्धिजीवियों तथा आम आदमी को आगे आकर बचाने की जरूरत है। समाज सेवी मुकेश त्रिपाठी ने कहा कि आज भी बिहार में प्रतिभा की कमी नहीं है, मगर उसे उचित मंच और संसाधन उपलब्ध कराने की सरकारी इच्छा बहुत मजबूत नहीं है। बिहार का अतीत सुखद मगर वर्तमान दुख देने वाला है। उद्गार व्यक्त करने वालों में डॉक्टर धनंजय मिश्र, प्रणब चौधरी, मधुमंगल ठाकुर प्रमुख रहे। युवा कवि श्यामल श्रीवास्तव, विवेक चंद्र, प्रवीण कुमार मिश्र ने अपनी गंभीर कविताएं सुनाकर विश्व कविता दिवस की रचनाकारों को शुभकामनाएं दी। डॉक्टर संजय पंकज ने अपनी कविता सुनाते हुए जब इन पंक्तियों को सुनाया कि मुक्त उड़ाने भरने दो सबको उन्मुक्त प्रकाश में, खोच लगाना चाह रहे क्यों तुम फहरे आकाश में, करी करी की साठ गांठ ही बन जाती जंजीर है, अरे यहाँ तो सब बंजीरे कहाँ किसी का नीड़ है, तो कविता की ऊंचाई और बिहार की प्रतिभा के दर्शन हुए। लोक गायक प्रेमरंजन ने बिहार गौरव गीत सुनाकर वातावरण को स्वाभिमान से भर दिया। तो युवा रंगकर्मी प्रमोद आजाद तथा धीरेन्द्र जायसवाल ने अपने एकल अभिनय से बिहार के परिदृश्य को उपस्थित किया। अपने स्वागत तथा धन्यवाद ज्ञापन संबोधन में बिहार गुरु के अध्यक्ष समाज सेवी अविनाश तिरंगा ने कहा कि सोच सदा आधुनिक तथा संस्कार पौराणिक रखना चाहिए। बिहार का समृद्ध अतीत हमें प्रेरणा देता है कि हम अपने वर्तमान और भविष्य को सुदृढ़ करें। बिहार गुरु ऐसे ही गौरवशाली मुद्दों को लेकर गोष्ठियां आगे भी आयोजित करता रहेगा।
तमाम लेटेस्ट खबरों को सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब करें digitalnews20।